आज पुरी दुनिया के बौध समाज के लिए और बौध धर्म दर्शन पाली भाशा इवं साहित और पाली व्याकरण से जुड़े लोगों के लिए बहुत बड़ी छती है आज परमपावन प्रोफेसर भिक्षू सत्पाल महाथेर जी का परिनिर्वान हो गया बोध गया में वह पिछले तीन दिन से बीमार थे और तीन दिन पहले उनको अंतरराष्टिये बुद्धिश्ट मेडिटेशन सेंटर जो की बोध गया में माया सरोबर के पास है बहाँ पर उसके बाथरूम में उनका पैर फिसल गया था वह गिर गये थे और आज 4 मई 2021 को प्राता तीन बज कर 45 मिनिट पर उन्होंने अंतिम सांस ली और उनका देह अवसान हो गया एक पाली भाषा साहे तेवं पाली व्याकरण के एक यूग का ये निधन है एक यूग की ये छती है प्रोफेसर भिक्षू सत्पाल महा थे वह पश्मी बंगाल के निव जल पई गुड़ी के मालवजार नामक इस्थान है बहाँ पर हल्दी बाड़ी नामक गाउं से आते थे उस हल्दी बाड़ी नामक जो चाय के बागान का सुन्दर और मनोरा मेरिया है बहां के उस्सुरम वादियों में उनका जनम हुआ था और एक मार्च बिनोद बिहारी बरुआ थे और आप आठ भाई बहन हैं जिसमें की सबसे बड़े प्रोफिसर भिक्शु सत्पाल जी ही थे जिनके बच्पन का नाम समीर बरुआ रखा गया और चार बहने चार भाई जिसमें सबसे बड़े भाई आपी है और उसमें जब भिक्षू सत्पाल जी का जन्म होने वाला था जन्म से पहले ही उनकी मा जुथीका रानी बरुआ ने इस बात का संकल्प ले लिया था कि उनक्य होने वाली जो संतान है वह बहुत भिक्षू के रूप में बहुत धम और संग के लिए दान दे दी जाएगी और उस संकल्प को परमपावंध प्रोफेसर भिक्षू सत्पाल जी ने आज जीवन निभाया और वे उनके घर से 100 किलोमेटर की दूरी पर बुद्ध वि जो की बहुत बड़े बहुत भिक्षू रहे हैं वे आते थे उनसे उनका संपर्ख हुआ राश्टपाल महाथेर जी ने ही प्रोफेसर भिक्षू सत्पाल जी को 19 वर्स की अवस्था में बहुत भिक्षू संग में प्रिवेश दिलाया और उनकी पहली प्रिवज्या हुई उसके बाद उनकी बारे मई 1968 को उपसम पदा हुई और प्रोफेसर भिक्षू सत्पाल जी ने अपनी पढ़ाई बंगाल में की और उसके बाद उन्होंने में की पढ़ाई 1972 में नव नालंदा महाविहार नालंदा से की फिर वे पी एशडी करने दिल्ली विश्विद्या ल यहाँ पर उन्होंने प्रोफेसर महस्तिवारी जी के मार्ग निर्देशन में पी एशडी की लेकिन उनके जो गुरू रहे उनको जो पढ़ाने वाले शिश रहे वो प्रोफेसर भिक्षू जग्दिस काश्यप रहे आप भिक्षू जग्दिस काश्यप जी के शिश रहे प प्रोफेशर शाकरी मुखर जी ने आपको पढ़ाया, इस तरह इतने बड़े महानाचारियों ने आपको पढ़ाया और पाली भाशायूं साहित की जो परंपरा उन्होंने अपने पीछे छोड़ी है, वह एक बहुत बिशाल परंपरा है, बहुत बड़ी अकैडमिक परंपरा है, प्रोफेसर भिच्चु सत्पाल जी ने पूरा जीवन, उन्होंने 1981 से, 1981 से 2004 तक, 16 जुलाई 1981 में आपका दिल्ली विश्मिद्याले के बौध अध्यन विभाग में, लेक्चरार के रूप में, बौध अध्यन विभाग में, पाली भाशा के लेक्चरार के रूप में, बहां पर चैन हुआ, और आपने 28 फरवरी 2014 तक, 34 बरसों तक, दिल्ली विश्मिद्याले के बौध अध्यन विभाग में पढ़ाया, बहां सेवाई दी, जिसमें आप 11 वर्ष, बौध अध्यन विभाग के विभाग अध्यक्ष रहे, और आपके नित्रत में, विभाग ने दिनों दिन उत्रों तर प्रगती की, पूरी दुनिया के बहुत अध्यन के बिद्यार थी, आपके मार्ग दरसन में पढ़ते थे, चाहे वो थाइलेंड हो, चीन हो, जापान हो, बियतनाम हो, उत्तरी और दक्षणी कोरिया हो, लाओस हो, कमबोडिया हो, बाली हो, इंडोन हो, इसके अलावा इरान, अफगानिस्तान, इराक, बांगला देश, नैपाल, भूटान, स्री लंका, अमेरिका, इसराइल, आदी देशों के बिद्यार थीयों ने आपके मार्ग दरसन में पढ़ाई लिखाई की, और उन्होंने कई उपाधियां प्रास्त की, इसके अलाव अब तक प्रोफेसर गिप्चु सत्पाल जी ने 80 बिद्यारतियों को एमफिल कराया और 86, 86 रिसर्च स्कॉलर को उन्होंने पीएचडी कराई, जिसमें 6 पीएचडी आईसी ऐसेसर की हैं, और 10 पोस्ट डॉक्टरल फैलोशिप हैं, 70 पीएचडी हैं, इस तरहे 86 उनके सफल मार्ग दर्शन अपने शोधारतियों के लिए कराया और उन्होंने 131 जन सभाओं में प्रवचन दिये, 22 विभागिये संगोष्टियां उन्होंने आयोजित की, 120 उन्होंने इस्थानिये संगोष्टियां की, 18 राष्टिये संगोष्टियां आयोजित की, 11 अंतर राष पुस्तकाले उन्होंने रखा था उसमें दस हजार पुस्तकें उनके पास्क थी पाली भाषा साहित और व्याकरण की उनका खुद का अपना उनका इतना बिशाल पुस्तकाले था और उन्होंने अपनी कच्चायन नयासो के नाम से पाली भ्याकरण पर उन्होंने लेखनी चलाई और इसके अलावा बिने सुत्त अविधम विशारत थे आप और उनकी जो बिद्दुता है पाली भाषा और भ्याकरण की इसको देखकर बर्मा की सरकार ने उनको अग्ध महापंडित की उपाधी से विवुशित किया था बर्मा की सरकार ने और इसके इलावा ये साउथ एसिया देशों के कई सारे बिश्विध्यालियों ने उनको बहुत सारे सम्मान दिये और प्रोफेसर विक्चु सत्पाल ने 37 पुस्तकें उनकी अब तक प्रकाशित हैं और उनकी 32 आप प्रकाशित पुस्तकें हैं अभी पिशली वार जब अक्टूबर में यहां मेरे निवासिस्तान पर बर्धा महात्मा गांधी अंतराश्टी हिंदी विश्विध्याले बर्धा में आये थे तो उन्होंने 32 आप प्रकाशित प सिंटर में बहाँ पर पाली की एक 15 दिन की दो सप्ता की एक कारेशाला की जाए जिसमें पाली व्याकरण बिनेसुत और अभिधम की पढ़ाई की जाए और पूरी दुनिया के स्कॉलर्स और प्रोफेसर्स को बुलाके बहाँ पर हर वर्ष वो एक ऐसा करना चाहां रहे थे और उन्होंने 23 अंकों का विभिन रिसर्च जर्नल जो है बहुत अध्यन की बहुत अध्यन विभाग की 23 अंकों का उन्होंने संपादन किया उनके शिष पूरी दुनिया के विभिन विश्विद्यालों में हैं थाइलेंड, चीन, जापान, हंग कॉंग, बियतनाम, अध्यन का कंबोडिया लाउस इन विश्विद्यालों के विभागों में बहुत अध्यन विभागों में उनके शिष सेवाय दे रहे हैं भारत के कई विश्विद्याले में पूना विश्विद्याले से लेकर बर्धा विश्विद्याले दिल्ली विश्विद्याले गौत दिखार्थी सेवाएं दे रहे हैं काशी हिंदू विश्विद्याले यह हो ऐसे बहुत सारे हैं नम्नालंदा महाविहार हो जहां पर अभी प्रोफेसर बैदनात लावसर वहां की पुलपती हैं और वहां पर अभी डॉक्टर ललन कुमार ज्हाइब और पुर्शुत्तम कुम लागों में सेवाए दे रहे हैं उनके शिष बहुत सारे शिष उनके कई बड़े पदों पर हैं राज लेता हैं कुछ बिरोक्रेट्स हैं बहुजन समाज पारिटी के बिहार के प्रभारी डॉक्टर लाल जी मिधांकर जी ही हैं जो कि उनके शिष हैं आज अभी अंतिम संसका बीता है प्रोफेसर भिप्चू सत्पाल जी के समस्त शिष्यों पर उनके समस्त उपास्कों पर देश दुनिया के जितने भी बहुत बिद्या जगत से जुड़े लोग हैं बहुत साहित के अनवेशी और जिग्यासू लोग हैं उनके लिए आज का दिन बहुत भारी बीता है और मैं एक और आपको सूशना दे दूँ प्रोफेसर भिप्चू सत्पाल जी ने दिल्ली में जो दक्षणी दिल्ली का इलाका है चितरण्यन पार्क बहां पर उन्होंने एक जगह ली थी दिल्ली सरकार के भू विभाग के द्वारा और दिल्ली विकास प्राधी करण के द्वारा उसमें उन्होंने अब तक 85 लाख रुपया अपनी पूरी जीवन की कमाई भंते जी ने 34 बरसों का बेतन उन्होंने बहां पर दे दिया भंते जी ने कभी कोई कार नहीं खरीदी कभी कोई स्पूटर नहीं खरीदा कभी कोई साइकिल नहीं खरीदी बहुत आचाहे उनकी कितनी भी सेवा कीजिए इस बास से वो खुश नहीं होते थे वे खुश इस बास से होते थे कि आपने आज या क्या पढ़ा है मुझे समझी है कि यहाँ पर 11 वर्ष पढ़ाते हो गए बर्धा में जिसमें मैं आठ वर्ष यहां विभाग का मैंने विभाग का प्रिभारी निदेशक रहा हूँ मैं अभी भी जब फोन करते थे तो सीरे पुछते थे पढ़ाई लिखाई क्या चल रही है यानि कि वो यह मानते थे कि उनके जो सुपर्वाइजर जो है वो मेरे जो सुपर्वाइजर है वो अभी भी सुपर्वाइजर है और मैं उनका रिसर्च स्कॉलर हूँ पाली की बहुत सारी ग्रंथों का उन्होंने हिंदी अन्वाद का कारे आरंभ किया था उनकी अभी चौधे पुस्तके प्रकाशित हुई है जिसमें की भंते जी हर पुस्तक की पांडूली पी देखते थे मुझसे कहते थे तुम क्यों नहीं लिख रहे, तुम क्यों नहीं काम कर रहे, मैं बोलता दा गंदे जी अभी बिभाग के काम चल रहे हैं, इसलिए बेस्तता है, लेकिन हमेशा जो मेरी पुस्तकों का काम प्रकाशित होने वाला है, जो मेरी पांडूलिपियां उनके पास नाम से एक बहुत बड़ा बिशाल बुद्ध विहार बहुत भिक्षूओं के प्रिसिक्ष्ण का केंद्र और जो उनकी 10,000 पुस्तकें हैं उसकी एक बिशाल लाइब्रेरी वो बनाना चाहते थे ये सपना कब पूरा होगा उनका जो 80,000 रुपया बहां के उन्होंने दिल्ली सरकार को जो दिया है भारत सरकार के जो उन्होंने सहरी विकास मंत्राले को रुपया दिया है अभी भी सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है हम सब उनके जितने भी शिश्या जितने भी बहुत बिद्ध्या के प्रेमी लोग हैं पाली भाशा और साहित के उनके लिए सच्च लोगों के घरों पर जो उनकी 10,000 कुस्तकें रखी हुई हैं उसका एक बेहतरी लाइब्रेरी उसको बिवस्थित बनाएं और जो उनकी बहुत सारी उनकी सामिक्री है उसको हम एक म्यूजियम के रूप में बनाएं भंते जी की इसमिर्ती सजोएं उसको हम अपने हिर्दे में सजोएं और हम पाली भाषा हैं साहित और व्याकरां के उन्नेयन के लिए बेहतर काम करें राद दिन काम करें यही सच्ची सरधानजली होगी इसी के साथ मैं अपने आधनिये गुरुबर प्रोफेसर भिप्चू सत्पाल जी को सरधानजली अर्पित करता हूं और सबसे एक और बात है कि प्रोफेसर भिप्चू सत्पाल जी ने अपना मे का डेरिटेशन उन्होंने परेत कताएं बहुत आध्यन में परेत कताओं पर किया था पेत बत्थू नाम की एक पुस्तक है बिमान बत्थू पेत बत्थू जब उन्होंने पि-चड़ी की तो उन्होने पि- गुरु जी ने मुझे बहुत आफ्टर डैथ, डैथ सिरेमनी, लाश्ट राइट्स जिसको कहते हैं हम, मिर्तक संस्कार, बहुत परंपरा में क्या होता है, कैसे होता है, इस पर उन्होंने मुझे काम कराया, मुझे बहुत सारे लोग रख कहते थे, कि भंते जी ने तुमको फसा दिया है, जो काम वो खुद करना चाहते थे, जो प्रोजेक्ट वो खुद करना चाहते थे, तो वो अभी करने ही पा रहे हैं, तुमको फसा दिया, अब तुम बहुत बुरे इस रिसर्च के काम में उलज गए हो मैंने उनको अपनी चिंता बताई तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं है सबसे पहले सफल उन लोगों की अपेक्षा तुम ही होगे यह उन्होंने मुझे आशिरवाद दिया था आज भंते जी के आशिरवाद से यहां बर्धा के बहुत अध्यन दिवाद को इतनी उचाई तक मैं ले गया वह यहां की सलाकार परशद में रहे यहां के बहुत अध्यन मंडल के वह सदस रहे और वर्ष में एक बार इतने मेरे माता पिता बर्धा नहीं आए है जितनी बार भंते जी यहां मेरे घर आए है बर्धा में यहां पर मेरे आवास पर आए है हमेशा वर्ष में एक बार जब भी उनको समय मिलता था बर्धा आते थे रहते थे और जितनी मैं सेवा कर सका हम सब लोगों ने उनकी सेवा की है उतना कर सका गुरुजी के लिए यही मेरी अंतिम सरधानजली है हिर्देचीतकार कर रहा है बहुत पिड़ा है उनकी माने जिस संकल्प को लिया कि जनम से पहले कि मेरा बच्चा भिक्षू बनेगा उस नन्हे से नवजाशिशू ने उस परंपरा को निभाया भगवान बुद्ध की महान परंपरा को निभाया और उस बहुत भिक्षू पन को उन्होंने मलिल नहीं होने दिया उसकी गरिमा रखी और जहां पर भगवान बुद्ध को ग्यान प्राप्त हुआ था जिस नरंजना नदी के किनारे उसी नदी के किनारे आज उनका दहा संसकार कर दिया गया आज गुरुजी उसी मिट्टी में विलीन हो गए जिस मिट्टी से भगवान बुद्ध को बोधी धर्म की प्राक्ति हुई थी राजकुमार सिधार्थ जहां से सम्यक संबुद्ध बने थे उस मिट्टी में आज हमारे गुरुजी विलीन हो गए हैं वह समय कभी लोट कर नहीं आएगा मैं इसके साथ ही उनको अपनी भाववीनी सर्धानजली अर्पित करता हूँ सभी को मेरा नमो गुद्धाय और गुरुजी के लिए मेरी भाववीनी सर्धानजली